Hello everyone, कैसे हैं आप सभी? अच्छे होंगे। आज की वीडियो में बात करेंगे हम विश्वा भारती रिक्रूटमेंट के बारे में, जिसमें आपके मन में डाउट है कि इसकी आंसर की कब तक आएगी, कितना लेट हो सकता है और कितना जल्दी, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना, जिससे आपको जानकारी आपको मिल जाएगी। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपके जो एन टी एग्जाम कंडक्ट करवाती है, जैसे कि एन टी डी यू का एग्जाम कंडक्ट करवाया था, उसमें लगभग बहुत सी लगभग पोस्ट थी, जिसमें लगभग छः पोस्ट के एग्जाम वो ले चुके हैं और बाकी पोस्ट के एग्जाम उसके बाकी हैं। फिर भी उसने लगभग आंसर के लगभग एग्जाम समाप्त होने के बाद सात दिन के बाद जारी कर दी थी, जो लगभग मार्च में उसके एग्जाम हुए थे और मार्च और लगभग अच्छा इक्कीस मार्च तक, अठारह से लगभग इक्कीस मार्च तक उसके एग्जाम चले थे और सत्ताईस या अट्ठाईस मार्च को उसकी आंसर की आ गई थी। और आगे आपके N T A J N U के एग्जाम हुए तो लगभग छब्बीस सत्ताईस अप्रैल को एग्जाम हुए थे और बाकी जो पूरे बचे हुए एग्जाम थे वो लगभग सत्ताईस से उनतीस मई तक उसके एग्जाम हुए थे और लगभग उसके आंसर की जारी नहीं होती, यानी कि सभी एग्जाम जे एन यू के सभी एग्जाम समाप्त होने के बाद उसके आंसर की जारी की गई थी। यानी कि जिनके लगभग पहले एग्जाम हुए उनको भी लगभग पूरा लगभग एक महीने से ऊपर लगभग उनको वेट करना पड़ा और जिनके बाद में एग्जाम हुए उनको लगभग सिर्फ पंद्रह तेरह चौदह दिन का लगभग वेट करना पड़ा। यानी कि छब्बीस अप्रैल से लगभग स्टार्ट हुए थे, सत्ताईस उनतीस मई को समाप्त हुए, लगभग अलग अलग डेट में। और उनकी आंसर क्या है लगभग तेरह जून के आसपास, यानी कि पंद्रह सोलह दिन के आसपास बाद एग्जाम समाप्त होने के बाद। तो अभी तो इसकी आंसर की आपके कब तक आ सकती है, देखो इसके आपके एग्जाम आपके समाप्त हो चुके हैं, जो आपके एक जो लगभग तीन जुलाई को आपके एग्जाम समाप्त हो चुके हैं, अभी आज समाप्त हो जाएंगे। और आंसर के आपके लगभग पंद्रह लगभग मान कर चलो बीस जुलाई से पहले पहले आपके अगर आने के चांस बनेंगे तब तो आपके आंसर की आ जाएगी। हो सकता है कि सात दिन में भी आ जाए, यानी कि दस तारीख के आसपास भी आ जाए, पर बीस जून जुलाई से पहले पहले अगर आपके आंसर किया जाती है तब तो आपको आंसर की आपके लिंक ओपन हो जाएगी। अन्यथा वो चाहेंगे कि आपके पहले विश्वा भारती के बाकी बचे हुए एग्जाम है उसको भी कंडक्ट करवाए, तो आपको लगभग अभी महीने एक महीने का समय और लग सकता है। हो सकता है कि इस जुलाई महीने के छब्बीस या सत्ताईस तारीख को फिर से वो एग्जाम कंडक्ट करवाए, क्योंकि एन टी ए छब्बीस या सत्ताईस तारीख को लगभग हर किसी के एग्जाम कंडक्ट करवा दिए। हो सकता है कि इसी बीच में आपको एग्जाम डेट देखने को मिल जाए विश्वा भारती के बचे हुए एग्जाम की। तो लगभग मान के चलो अगर आने के चांस बीस जुलाई से पहले होंगे तो, तो लगभग आ जाएगी, अन्यथा आपके जो बचे हुए एग्जाम है वो समाप्त होंगे तब उसके बाद आपके आंसर की जारी की जाएगी, यानी कि अगस्त दस अगस्त के आसपास आपके आंसर की आने के चांस बन सकते हैं। तो पूरी डिटेल मैंने आपको एनालिसिस पे आपको एनटी के जो बेस आपके एग्जाम करवा रहा है उसके बेस पे मैंने आपको पूरी डिटेल आपको बता दी है। तभी आपको वेट करना पड़ सकता है या फिर कितना नहीं करना पड़ सकता है पड़ सकता है वो मैंने आपको सारी डिटेल आपको बता दी है। तो नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे। अगर आपके मन में कोई डाउट होता है तो मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं।